दोस्तों, आज हमारी ये वीडियो मॉडर्न कैटल farming से रिलेटेड है। इस वीडियो में आप सन 2021 के लेटेस्ट और बेहद मॉडर्न कैटल farming टूल्स और टेक्नोलॉजी के बारे में जानेंगे। ये टूल्स यकीनन आपके होश उड़ाकर रख देंगे। इन सभी टेक्नोलॉजी और टूल्स का इस्तेमाल करके अमेरिका और यूरोपीय ममालिक के कैटल फार्म्स ढेरों पैसा कमा रहे हैं। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है और इससे आपके नॉलेज में भी बहुत ही इजाफा होगा। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं हमारी लिस्ट की तरफ। Number 1, cow medication machinery. दोस्तों, जब भी कभी फार्म्स में बंधी हुई इन काउस को मेडिसिन यानी दवाइयां देने की बात आती है तो हमारे लिए इन काउस को कंट्रोल करना बेहद मुश्किल हो जाता है और इसी मसले का हल है ये cow मेडिकेशन मशीनरी। ये मशीन काउस को किसी भी तरह की दवाई देने के लिए बेस्ट मानी जाती है। इसे इस्तेमाल करने के लिए बस एक वर्कर फ्रेम में बंधी इन काउस के सामने ये मशीन लाकर रख देता है, जिसके बाद इस मशीन में लगे इस स्टीयरिंग को घुमाने पर गाय के मुंह के साइज के ये मोल्ड्स यानी सांचे ऊपर की तरफ उठ जाते हैं और गाय के मुंह को एक जगह पर फिक्स कर देते हैं। अब गाय अपने मुंह को हिला नहीं सकती और इसी मौके का फायदा उठाते हुए ये वर्कर इन काउस को इन डिस्पेंसर के जरिए लिक्विड दवाई पिला देते हैं और बाद में काम पूरा हो जाने पर इस स्टीयरिंग को उल्टा घुमाने पर गाय का मुंह दोबारा इसकी पकड़ से आजाद हो जाता है। Number 2, Patura cattle crush A8000। दोस्तों, ये खास तरह की cow चेकअप मशीन है। इसका इस्तेमाल वक्तन फवक्तन गाय, भैंस और दीगर मवेशियों की सेहत की जांच और रूटीन मेडिकल चेकअप के लिए किया जाता है। दोस्तों, इस मशीन का इस्तेमाल अक्सर यूरोपियन ममालिक में मौजूद बड़े बड़े फार्म्स में काउस के हेल्थ स्टेटस और स्ट्रेस लेवल का ध्यान रखने के लिए किया जाता है और ऐसा करना बेहद जरूरी भी होता है क्योंकि ऐसा करने से गाय ज्यादा से ज्यादा दूध दे सकती है। इस मशीन को इस गार्डन या फार्म में एक ट्रैक्टर के जरिए लाया जाता है, जिसके बाद इन सभी काउस को इन फ्रेम्स के अंदर एक कतार में खड़ा कर दिया जाता है, जिससे एक एक करके इन सभी काउस को इस एग्जामिनेशन चेंबर से गुजारा जाता है। चेकअप शुरू करने से पहले वर्कर हर गाय का मुंह बांध देता है ताकि गाय चेकअप के दौरान हिले ना। गाय के पीछे भी रॉड लगा दिया जाता है ताकि गाय पीछे ना हो सके और कमर पर बेल्ट भी बांध दिया जाता है। अब फाइनली इस गाय का ट्रेस टेस्ट किया जाता है और वर्कर मीटर में आने वाली सभी रीडिंग्स को नोट कर लेते हैं और ऐसे ही ये प्रोसेस फार्म की सभी काउस पर दोहराया जाता है और सभी का हेल्थ चेकअप किया जाता है। इससे काउस में आने वाली सभी तब्दीलियों को आसानी से नोट कर लिया जाता है। Number 3, baby cow feeding machine. दोस्तों, अक्सर गाय के बछड़ों को मां के नजदीक रखने पर बछड़े हद से ज्यादा दूध पी लेते हैं, जिससे फार्म मालकान को काफी नुकसान हो जाता है और साथ ही बछड़ों की तबीयत भी बिगड़ जाती है और इसी वजह से कई बछड़े इतने बीमार हो जाते हैं कि उनकी जान पर बन आती है। इस मसले का हल ढूंढ निकाला है पटूरा कंपनी ने। असल में ये एक फीड प्रिपरेशन मशीन है। इसका इस्तेमाल बछड़ों को पाउडर milk फीड कराने के लिए किया जाता है। इस मशीन में सबसे पहले वर्कर पाइप के जरिए पानी ऐड करते हैं और उसके बाद इसमें पाउडर milk मिलाया जाता है।
और मशीन बेहतरीन नीम गर्म दूध तैयार कर देती है। इस मशीन को देखते ही बछड़े और काउस दौड़े चले आते हैं, क्योंकि अब उन्हें पता चल चुका है कि उनका फेवरेट milk आ चुका है। वेल, इसके बाद सभी बछड़े थनों की तर्ज के बने निप्पल्स को चूस कर दूध पी लेते हैं। नंबर 4, बायोमेटिक FP2। दोस्तों, इस अजीब से नाम वाली मशीन का काम देखकर आप भी हैरान रह जाएंगे। असल में ये एक फीडर स्प्रेडिंग मशीन है। अगर इसी बात को आसान अल्फाज में कहा जाए तो तबेलों के फ्लोर पर पड़े चारे को इवनली स्प्रेड करने वाली मशीन है। ये जदीद सी दिखने वाली मशीन एक फार्म कीपिंग मशीन है। फार्म मास्टर के हाथ में मौजूद इस रिमोट कंट्रोल के एक कमांड पर यह मशीन गाय के सामने इधर उधर फैले चारे को गाय के सामने ढेर लगा देती है और इस तरह फार्म में चारा जाया होने से बच जाता है और सफाई भी रहती है। Number 5, dairy master. गाय का दूध निकालना इससे पहले इतना आसान नहीं था, जो कि इस खास मशीन ने बना दिया है। dairy मास्टर नाम की ये मशीन किसानों के लिए तो फायदेमंद है ही, साथ ही साथ इससे गाय भी दूध देते वक्त डरती या घबराती नहीं। इस मशीन को राउंड शेप के ट्रैक की तर्ज का बनाया गया है, जिससे वर्कर काउस को एक एक करके डालता जाता है। हर गाय अपने बॉक्स में फिट हो जाती है। फिर मशीन से हर गाय के थनों को धोया जाता है और सकिंग पंप्स थनों पर लगा दिए जाते हैं और दूध निकाला जाता है। इस मशीन की खास बात जो इसे गोल गोल घुमाया जाता है, इसके पीछे की खास वजह यह है कि इस तरीके से गाय बहुत ही पुरसकून रहती है और दूध भी ज्यादा देती है और सामने पड़ा चारा खाते रहने से उनका ध्यान थनों पर लगी दूध निकालने वाली machines पर भी नहीं जाता। Number 6, Lely Discovery 120। दोस्तों, अब बारी आती है इस ऑटोमेटिक डैंक क्लीनर मशीन की। वेल, ये गजब की मशीन है जो कई कैटल फार्म्स के लिए बेहद कारआमद साबित हो रही है। अक्सर गाय भैंस जैसे मवेशी तबेलों में गोबर फैला देते हैं, जिसकी वजह से बहुत से मसले पैदा होते हैं और इसे साफ करना लोग पसंद नहीं करते। और इसी सरदर्द का इलाज ढूंढ निकाला है cow वान नामी इस कंपनी ने। दरअसल ये एक ऑटोमेटिक डैंक क्लीनर मशीन है, जिसके इस्तेमाल से चुटकियां बजाते ही पूरे तबेले से गोबर साफ हो जाता है। ये मशीन पूरी तरह से रिमोट कंट्रोल है, जिसकी वजह से इसे ऑपरेट कर पाना भी बेहद आसान है। Number 7, hoof care stand. दोस्तों, ये मशीन खास तौर पर बड़ी जिसामत वाले जानवरों के लिए बनाई गई है। इसका इस्तेमाल बड़े मवेशियों के बड़े खुरों को साफ करने के लिए किया जाता है। इसमें जानवरों को फंसाकर उन्हें लटा दिया जाता है और फिर उनके पैरों को लॉक कर दिया जाता है। फिर शुरू होता है मवेशी के खुरों की सफाई का काम। यहाँ उनकी सफाई की जाती है और साथ ही अगर उस मवेशी के पैरों में कोई चोट हो तो उसका भी ट्रीटमेंट किया जाता है और फिर काम पूरा होने के बाद मवेशी को वापस छोड़ दिया जाता है। इस मशीन से जानवर को जरा भी तकलीफ नहीं होती। Number 8, mixer bucket mini. इस मशीन के जरिए मवेशियों के लिए चारा बनाने का काम किया जाता है। इस मशीन के अंदर बड़े बड़े घुमावदार ब्लेड लगे होते हैं जो कि चारे को मिक्स करने का काम करते हैं। इस मशीन में चारे को डालने के बाद उसमें कई मिनरल्स भी शामिल किए जाते हैं ताकि मवेशियों को भरपूर ताकत मिल सके और उनसे ज्यादा मिकदार में दूध हासिल किया जा सके। चारा मिक्स करने के बाद ये मशीन एक तरफ से मवेशियों के आगे चारा डालती जाती है। ऐसे कम वक्त में ज्यादा जानवरों को ज्यादा चारा डाला जा सकता है।
दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में हमें अपनी कीमती राय से जरूर आगाह कीजिएगा। अगर आप चाहते हैं कि इस वीडियो का पार्ट 2 भी बनना चाहिए तो कमेंट सेक्शन में पार्ट 2 लिखें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मजीद वीडियोस के लिए हमारा चैनल मेरी कहानी सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने का शुक्रिया।